दोस्तों, हाल फिलहाल में China से जो खबरें आ रही हैं उनके अकॉर्डिंग China की बहुत सारी जो प्रोविंसेस है, जैसे कि सिचुआन प्रोविंस, वहां पे फैक्ट्रीज जो है वो शट डाउन कर रही हैं। इतना ही नहीं, चाइनीज इकोनॉमी जो है वो रिसेशन को फेस कर रही है, यानी कि इकोनॉमिक स्लो डाउन को। आप यहाँ पे न्यूज़पेपर का एक कटआउट देख सकते हैं। गोल्डमैन सैक्स जो अमेरिकन बैंक है उसने China की जो जीडीपी का आउटलुक था 2022 को, उसको कट करके 3.3% से 3% कर दिया है। इतना ही नहीं, जापानीज एजेंसी नोमुरा जो है उसने भी चाइनीज जीडीपी के ग्रोथ को कट डाउन करके 2.8% जो है वो प्रेडिक्ट कर दिया है। और ये सब तब हो रहा है जब चाइनीज प्रेसिडेंट xi jinping जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China के अक्टूबर नवंबर में होने वाले इलेक्शंस के अंदर खुद के लिए थर्ड टर्म जो है वो सीक कर रहे हैं and he is breaking the tradition of the Communist Party of China. याद रहे, xi jinping जो है वो काफी डेकेड्स के अंदर China के सबसे पावरफुल प्रेसिडेंट्स में से एक हैं। आखिर China जो है उसके अंदर ये जो इकोनॉमिक स्लो डाउन हो रहा है, फैक्ट्रीज शट डाउन हो रही हैं, जो xi jinping के अलावा चाइनीज लोगों के लिए भी एक टेंशन का विषय है, क्या ये केवल वुहान वायरस के वजह से है? आज के इस एपिसोड में जानेंगे कि वुहान वायरस के अलावा भी China एक नया डिजास्टर फेस कर रहा है जिसने चाइनीज इकोनॉमिक कंडीशंस को वर्सन कर दिया है and yes, it is a matter of tension world over. Welcome to Super IAS by Testbook. I am Sonpriya and friends, आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे why Chinese economy is slowing down and Chinese factories are being shut down in many provinces. यहां पे आप बिजनेस स्टैंडर्ड का एक कटआउट देखिए। China जो है वो पिछले 6 डेकेड्स के अंदर यानी 60 सालों के अंदर अपना वर्स्ट हीट वेव जो है वो फेस कर रहा है। एक और हेडलाइन देखिए सीएनएन न्यूज़पेपर की, China issues first nation wide drought alert in 9 years. Heat wave के चलते China ने पहली बार 9 सालों के अंदर नेशन वाइड ड्रॉट यानी सूखा जो है उसका अलर्ट किया है। आप यहां पे देख सकते हैं कि China के अंदर ये जो हीट वेव है जिसने टेम्परेचर्स को 40 डिग्री तक रेज कर दिया है, उसके वजह से नदियों के अंदर पानी जो है वो सूख गया है। And worst affected is China की Yangtze River, जो न केवल China की लॉन्गेस्ट रिवर है बल्कि China की 1/3 पॉपुलेशन जो है उसे सर्व करती है। इसकी ट्रिब्यूटरीज जो है वो सूख रही हैं। जब नदियों के अंदर पानी कम हो रहा है तो लोगों के लिए जो ड्रिंकिंग वाटर की अवेलेबिलिटी है वो भी अफेक्ट हो रही है। खेतों को जो पानी पहुंचाया जा रहा है वो भी इन, एडवर्सली अफेक्ट हो रहा है, यानी कि क्रॉप्स जो हैं वो भी फेल कर रही हैं।
इसके साथ साथ में हाइड्रो पावर प्लांट्स जिनके अंदर पानी के द्वारा बिजली उत्पन्न की जाती है वो भी एडवर्सली अफेक्ट हुए हैं और इन सब के वजह से China के अंदर जितना इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है उतना इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा। दूसरा, गर्मी के चलते जो एयर कंडीशनिंग की डिमांड होती है लोगों की वो भी राइज कर रही है और ये सब कुछ जो है ये China की पावर ग्रिड जो है उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट कर रहा है। और इस सिचुएशन से डील करने के लिए China को जो अवेलेबल पावर है उसको रेशन करना पड़ रहा है, उसको इफेक्टिवली मैनेज करना पड़ रहा है और उसके लिए ही China ने बहुत सारे जो प्रोडक्शन सेंटर्स हैं, जो फैक्ट्रीज हैं, उनके जाने वाले पावर को कट कर दिया है। अब जब फैक्ट्री के अंदर इलेक्ट्रिक पावर नहीं पहुंच रहा तो ऑब्वियस सी बात है वो प्रोड्यूस जो है नहीं कर पाएंगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं China की सिचुआन प्रोविंस जो है, जहाँ पे बहुत सारे यूरिया के प्लांट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री के प्लांट हैं, they are shutting down. Japanese company Toyota जो है, जो ऑटोमोबाइल मेकर है, उसने भी अपने प्रोडक्शन को हॉल्ट कर दिया है। इन सब के चलते चाइनीज इकोनॉमी जो ऑलरेडी इकोनॉमिक ग्रोथ जो है उसकी एडवर्सली अफेक्टेड थी because of Wuhan virus and China की जो जीरो कोविड स्ट्रेटेजी है, प्लस China का जो प्रॉपर्टी क्राइसिस है, उसके चलते और ज़्यादा अब वर्सन हो गई है। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा Yangtze River के बारे में जानिए। UPSC के अंदर अक्सर जो रिवर्स हैं, माउंटेन्स हैं, इनके जो लोकेशंस हैं, जो अक्सर न्यूज़ में रहते हैं, ऐसी चीज़ें पूछी जाती हैं। Yangtze River आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये रिवर जो है ये तिब्बतन प्लेट्यू के नॉर्दर्न हिस्से से शुरू होती है और China के एक बड़े हिस्से को क्रॉस करते हुए ईस्ट China सी के अंदर जाके गिरती है। ये रिवर जो है ये एशिया की लॉन्गेस्ट रिवर है। ये वो लॉन्गेस्ट रिवर है जो एंटायरली एक सिंगल कंट्री में फ्लो करती है and Amazon and Nile river के बाद में ये थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है एंटायर वर्ल्ड के अंदर। सो डेफिनेटली Yangtze River, उसकी ट्रिब्यूटरीज का सूखना Chinese provinces and Chinese economy के लिए एक बैड न्यूज है। अब क्वेश्चन उठता है, आखिर China जो ये सिक्स डेकेड्स के अंदर वर्स्ट heatwave फेस कर रहे हैं, नाइन इयर्स में पहली बार उसको नेशन वाइड ड्रॉट जो है उसका अलर्ट करना पड़ा है, ये सब कुछ किस वजह से हो रहा है, इसके पीछे का कारण क्या है? तो यहाँ पे आपको एक फिनोमिना जो है उसे समझना होगा और इसे कहते हैं वेस्टर्न पैसिफिक सब ट्रॉपिकल हाई। थोड़ा सा मैप में देखिएगा, मैप में आपको ये जो हिस्सा दिखाई दे रहा है इसे वेस्टर्न पैसिफिक ओशन कहते हैं। And this region bordering Americas is known as Eastern Pacific. अब नॉर्मली क्या होता है कि आपका जो ईस्टर्न पैसिफिक है यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो कम होता है एंड जो आपका प्रेशर होता है वो हाई होता है। यानी यहाँ पे अगर आप देखें तो टेम्परेचर जो है वो लो होता है एंड प्रेशर जो होता है वो हाई होता है नॉर्मल कंडीशंस के अंदर। एंड जो वेस्टर्न पैसिफिक है यहाँ पे नॉर्मल कंडीशंस के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो कंपैरेटिवली हाई होता है एंड इसी के वजह से प्रेशर जो होता है वो लो होता है। एंड आप जानते हैं कि जो हवा का रुख होता है वो होता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। नॉर्मल कंडीशंस में इसी के चलते यहाँ पे हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं चलती हैं एंड मॉइस्चर अपने साथ लेके आती हैं, जिसके फलस्वरूप इस एरिया के अंदर रेन जो हो, रेन होती है। बट जब हम बात करते हैं वेस्टर्न पैसिफिक सब ट्रॉपिकल हाई, तो ऊपर वाली जो कंडीशंस हैं वो रिवर्स हो जाती हैं। यहाँ पे क्या होता है, ये जो अमेरिकाज वाला ईस्टर्न पैसिफिक है इसके अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो हाई होने लगता है, प्रेशर जो है वो उसके अकॉर्डिंग लो होने लगता है। एंड यहाँ पे भी कंडीशंस बिल्कुल रिवर्स हो जाती हैं, यानी कि इस वेस्टर्न पैसिफिक हिस्से के अंदर टेम्परेचर जो है वो लो होने लगता है और प्रेशर जो है वो हाई होने लगता है। एंड आपको पता है हवा, जैसे कि मैंने बताया, प्रेशर हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती है, यानी कि अब हवाएं इस तरफ जाने लगती हैं, तो मॉइस्चर भी अब इसी तरफ जाएगा। यानी पेरुवियन कोस्ट जो है वहां पे तो अच्छी बारिश होगी, लेकिन इस वाले वेस्टर्न पैसिफिक हिस्से में ड्रॉट लाइक कंडीशंस हो जाती हैं, क्योंकि रेन बियरिंग विंड्स जो है वो वहां तक पहुंच नहीं पा रही। सो, China के अंदर ये जो ड्रॉट है ये basically changes in the weather conditions, temperature and जो प्रेशर है उसके वजह से है। लेकिन मैन मेड रीजंस ने जिसने क्लाइमेट चेंज को एग्रीवेट कर दिया है उसके वजह से अब ये कंडीशंस अक्सर देखी जाने लगी हैं और जो ह्यूमन बींग्स हैं उनके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। होप आपको पूरा जो मैटर है वो समझ में आया होगा। Why factories in China are shutting down, what is the reason behind the drought, क्यों सूखा पड़ रहा है वहां पे, और कैसे नेचुरल डिजास्टर होते हुए भी क्लाइमेट चेंज जहां पे मेन का इन्वॉल्वमेंट है वो भी कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है। अगर आप ऐसा ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे channel super IAS by Testbook को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए एंड आप कोई भी वीडियो जो है उसे मिस नहीं करेंगे। और अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज के लिए एक अफोर्डेबल कॉस्ट पे क्वालिटी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे SuperCoaching के कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक सिंगल सब्सक्रिप्शन के अंदर 30 plus video courses, mock test, study notes, live classes सब कुछ मिल रहा है। आपकी जो फीस है वो बहुत ही नॉमिनल है। अगर मैं फीस की बात करूं तो ये केवल 2500 रुपीज पर मंथ है। और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं सोन ट्वेंटी तो आपको इस फीस के ऊपर भी 20% ऑफ मिल जाएगा। अगर आपको 50% ऑफ चाहिए तो आप मेरे साथ रोज जुड़ सकते हैं Testbook की ऐप पे एक मास्टर क्लास के लिए Monday to Friday 6 PM to 6:30 PM। वहां पे पूछे जाने वाले क्विज में लीडर बोर्ड को टॉप करके आपको मिल सकता है SuperCoaching के ऊपर फ्लैट 50% का discount. Thank you so much.